नमस्कार प्यारे दोस्तों आज मैं आप सभी को टाटा टियागो के साइड मीरर के बारे में बताने जा रहा हूं कि यह मूग कैसे करता है आप जहां स्टेरिंग आपकी होती है उसके बगल में ही राइट साइड में एक बटन होते हैं एक स्विच होती है यह स्विच आप दे आप इसे देख सकते हैं, तो जब आपको right side वारा driver side के mirror को move करना होता है, तो ये जो point देख रहे हैं, बीच का बिंदू, इस बिंदू को right side ले जाएंगे, और right side ले जाके, इसे just like joystick की तरह यूज़ करेंगे, अगर इसे उपर करेंगे तो ये देखिए उपर की और जा रहा है अगर इसे डाउन करेंगे तो ये नीचे की और जा रहा है इसी तरीके से इसे left और right मतलब इस joystick के मदद से आप इस mirror को movement कि धर की और भी कर सकते हैं इसके बाद यदि आपको left side के mirror को move करना होता है left side का ये mirror तो इसके लिए आपको इसी point को mid में कर लेना है mid के बाद left side ये L लिखा हुआ है L for left तो left side के mirror का movement जैसे जो आश्टी कौप योग आप इधर कर रहे थे move करके वैसे ही उधर भी करना है ये देखिए move कर रहा है left side ये right side हो गया जो रत की हिसाब से आप इसे घुमा सकते हैं अगर आपको उपर देखना है नीचे देखना है जिधर भी जो आपके लिए लगे कि ये सही दिसा है यहां तक आपके mirror को रहना चाहिए आप वहां set कर सकते हैं आप समुका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो कन तक देखने के लिए नेक्स्ट वीडियो में इसके जो ज़रूरी फीचर्स हैं वह मैं बता हूंगा जो आपको जानने चाहिए इसके अलाबा इसे आप कहां से खोल सकते हैं इसके बॉनेट को और भी जो ज़रूरी जानक करी होगी और क्या-क्या प्रावलम स्थोरी आई हैं हमारे टाटा टियागो में एक साल के बाद वह सारा कुछ में आप से डिसकस करूंगा बहुत बहुत धन्यवाद